लें जी exercise 2.2 question number 4 का दूसरा पार्ट अच्छ अभी यह क्या करना है यह easy है recording start होगी है कल वालीबल के मैंने है भी एक दो रहती है वो pending अप्लोड कर नहीं है अच्छ अब यह युनिवेर्सल सेट दिया हुए मारे पास ए बी और सी भी साथ मेंशन किया हुए तो इसमें अब कह रहे है हमारे पास बी कॉंप्लीमेंट और फॉर्द का सेकेंड पार्ट जो है तो बी कॉंप्लीमेंट का मतलब क्या होता है यूनियन में से युनिवर्सल सेट में से बी माइनस कर वारना अब यह देखनें यह यूनि वर्सल सेट है यूनिवर्सल सेट में आ रही है 6 7 8 9 10 वो इदर आजेंगे मालपा 6 7 8 9 10 जी आफ़ाद नेक्स्ट चट टीसरा पार्ट ए यूजिन भी अच्छा अच्छा बहन लेता हो भी और क्या हो गया है बता नहीं आप ऑफ आप अजय को आप आपको पता है सैट वसेट बीक दोन जितने बी अलिमेंट तो होते हैं वह सारे के सारे हमने लिख देने होते हैं स्वाए उनके एक दफा लिखना है उनको जो हमारे पास repeat हो रहे हो मतलब सेट A में भी हो सेट B में हो तो अब यह देखें A union B हमारे पास इदर क्या आ गया लिए में आ रहा है टू फोर सिक्स एट एन और इसमें आ रहा है वान टू टू तू दूनों में आ रहा था उसको एक दफा लिख लिए फिर फॉर आ गया फाइफ आ गया शिक्स आ गया यह गलत तक गया है इदर ना यह गलती कर गया है शिक्स आगे सैवन नहीं है सैवन नहीं है इदर इसके बाद आना था एट फिर नाइन भी नहीं आना यह जो नहीं है तो नेक्स आफसर नेक्स ए सर इसका च्छटा पार्ट इसका च्छटा पार्ट हाँ है और में मथ हम एकारर है अच्छते पार्ट नहीं हुं है कि क्या आपने ले लेंगा का तर제 मैन इसको माईस करना है यह में से आपको पता है यह मैंस करेंगे तो वह माँ करता है हैं ऑस ठीड फाला ये लिऑ अड़ Bernard रहा है में वह कैसे वह यह देक्षे थोड congress月 तो देखते हैं हमारे पास यह देखें वान थ्री फाइव सैवन और नाइन जब बी करेंगे तो वान टू थी फार फाइव तक एंसल हो जाएगा तो देखते हैं हमारे पास यह देखें वान थ्री फाइव सैवन नाइन आ गया युनियन जब सीम स्वरी करना था तो फिर में हमारे पास उसके और नंबर थे तो वह और नमबर माइनस हो जाएंगे पिछे उसके ईवन नमबर रहेंगे टू फोर सिक्स एट टैन अब इन दोनों का युनियन हमारे पास वही युनिय युनिवर्सल सेट्टी आजेगा 12345678910 यह वाले क्वैसन तो आप लोगों ने न मतलब पांट्वी क्लासेज करने चुलू कर देते हैं युनियन वाले ना युनियन इंटर्सेक्शन जी आफ़साब नेक्स्ट नेक्स्ट है सब यह आठमा साथमा पार्ट साथमा पार्ट म सब्केंने एक कॉंप्लिमेंट आपको पता यू मेसे अ माइनस करेंगे वो आपके पास पहले बीदर लिखा यू मेसे माइनस करके 13579 वह आ गया और सिए आपके पास आ वही 13579 मेन तो तो दोनों का युनियन क्या होगा वन को भी एक टाइम लिखने हैं त्री को भी एक ट लाटना, वह ग ornament range करके लिखते हनने जो repetition होती हैं अंक्को one time लिखते है नेक्स्ट नेक्स्ट है सर रेट ड्परेग्रम है question number five दूसरा पर्ट statement Cast number 5 दूसरा पाउड अब ये इसमें a union a intersection universal set तर यह ही है intersection university intersection का मतलब आपको पता है जो दुनों में common part होता है वो ही लिखते हैं अब यह देखें यह है ना उसकी statement भी यह है इनकी diagram ना नहीं है ना जी sir हाँ जी sir इनकी है यह नहीं है यह मारे पास है 2, 4, 6 let's suppose यह देखें आपके पास यहाँ प्यार है आपके पास 2, 4, 6, 8, 10 यहाँ प्यार है 1, 3, 5, 7, 4, 9 statement में लिखा है using the Venn diagram if necessary find the single set equal to the following इसमें महले set का कोई उपर वाले set का तो नहीं कोई लिखा हुआ इसमें डायग्राम भी बनानी है सेट का कुछ भी नहीं लिखा हुआ कि यह उपर वाले set लेने हैं सही हो गया तो वैसे भी आपको पता है universal और universal जो set होता है वो हमारे पास क्या होता है main set होता है यह universal set होता है इसमें अगर हमारे पास A आएगा universal और A अपस में क्या होगी उनका intersection लेना है तो common part कौन सा आएगा दुनों का यही आएगा अगर यह values ना भी हो हो हमारे पास आपके पास उसका answer फिर भी कौन सा आएगा वो A के बराबर ही आएगा क्यूंकि A वाले common part होंगे A में हमारे पास यह देखें जैसे यह example थी universal में बड़ा सेट होता है और A सेट हमारे पास छोटा था और छोटा सेट हमेशा इसमें contain करेगा तो इसका मतलब अब जास हमने शेड किसको करना था सेट ओफ एको जी आफ नेक्स्ट है सर इसका चोथा पार्ट है सर बापस ने यह तो बड़े सांसांस है यह पांच फाइन चटा यह शुरू करें यह लास्ट है कैसे है मतलब ए यूनियन जब लेंगे फाइल के साथ वह आपको पता है य यह आएगा यह तो अंडर्स्टूट ची बात है अब यह देखें इन्होंने काया है ए कंटेंड कर रहा है भी सवाल तो कुछ और दिया है यहां पर क्या है इस वाल है तो आले यूज रेंड डियाग्राम तो वेरिफाए द फॉल्विंग ए माइनस भी इस इक्वल टू ए इंटरसेक्शन बी कॉंप्लिमेंट क्या दिया है वह है दो पार्ट है सर पहला पार्ट है ए माइनस बी इस इक्वल टू ए इंटरसेक्शन बी कॉंप्लिमेंट फिर कहीं आगे ना हो यह वाला तो नहीं ए माइनस बी जी सर यह है अब देखें वह ए सब्सक्राइब करने कॉंसा पारट इसका फिर्सट पार्ट इसे डोनों यह आ ओक्राइब श्यूंड कि अब यह देखें वाला भी, और लेपिंग वाला भी, अब यह हमने डायग्राम लानी है, A और B, यह एक सेट ले लिए हमारे पास A, इसी तरह सेट आगया हमारे पास B, अब A में से हमने B माइनस करेंगे, तो हमारे पास B माइनस हो जाएगा, जस्त वैल्यू किसकी रह जाएगी, A की, यह जब यह इन दोनों को मिलाएंगे आपस में, A माइनस B को, तो इन में से कौन सा होना है हमारे पास, माइनस कौन सा होना है, B की वैली सारी की सारी खतम हो जाएगी, क्यूंकि हमने रुमेनिंग किसकी वैली लिखते हैं, बस A की, उसको शेट कर दिया, फिर दूसरे में हमारे पास, दूसरी स्टेट्मेंट में हमारे पास इधर कह रहा है, A intersection B compliment, A तो हमारे पास यह है, B compliment हमारे पास क्या होगा, B, अगर B यह है, तो B compliment हमारे पास इसके बाहिर वाला हिसा होगा, यह देखें, यह लिखा हो है, अगर B यह वाला था, तो B compliment हमारे पास इसके बाहिर वा होगा यह देखें कि यह थी इस में इस डाइग्राम में बनाते हैं हम इस डाइग्राम में ही हम उधर बनाते हैं अब यह डाइग्राम है अब इस डाइग्राम में यह सारे कि सारे पॉइंट्स आ रहे हैं एके इंटर्सेक्शन लेना इनका यह तो ऐसे इंटरसेक्शन लेंगे जब इंटरसेक्शन में तो हमारे पास common part है इसमें तो यह common आई नहीं रहा है यह वाला portion को इसको वैसी blank छोड़ देंगे यह वाला shade कर देंगे हम trend पे उसने यह ही किया हुआ यह ही shade किया हुआ है यह लेखे उसका compliment लेके उसको intersection कर लेना है B के साथ A-B पहले हमने define किया हुआ है इसका compliment लेंगे compliment इसका क्या होगा इसके इलावा A-B के इसके इलावा जितना भी portion आदा सब को shade कर देने यह देखें वो वाले को इलावा बाकि सारा portion हमने shade कर दिया फिर अब हमने इसका intersection ले लिया इसके साथ ही यह देखें यह वाले का intersection इसका intersection लेना पूरे का इसके साथ यह B वाले के साथ अब यह चीज यह आगी हमारे पास और B हमारे पास यह वाला portion आगया intersection इन दोनों को लेते हैं जब intersection लेंगे तो intersection में हमारे पास अब यह आगी मारे पास left hand side अब इसकी right hand side उसने क्या बोली है बी बी बोली बी बोली है तो बी इसेल्फ ही आ गया यह बी के सारी elements आगी है मारे पास तो यह बी की हैंस प्रूब कि खतम होगी एक्सेशाइब कि इसर एक्सेशाइब खतम हो गई है हुआ है नेक्स्ट है नेक्स्ट टूपांट री नंबर शिक्श का PART 3 अभी मैं लगा रहूँ यह प्ला स्वर्ट इसका पार्ट री है बाकी मैं भी बताता हूँ साथ साथ है मज़ा पहला सवाल है क्वेशन नाइनेनी कवेशन नमबर वन का PART 1 क्वाशन नम्मर वन का पाउड वन क्या कहाँ रहा रहा है स्टेटमेंट के है स्टेटमेंट बोलियेगा verify the commutative properties of union and intersection for the following A is equal to 1, 2, 3, 4, 5 B is equal to 4, 6, 8, 10 A equal to 1, 2, 3, 4, 5 1, 2, 3, 4, 5 4, 6, 8, 10 B 4, 6, 8, 10 हाँ जी commutative law इस पर union का intersection का proof करने है जी सर्ट अब ये देखें इनका जब union लेंगे union हमारे पास क्या आजेगा A union B ये आजेगा हमारे पास 1, 2 4 sorry 3 भी आएगा 3, 4, 5 5, 6, 8, 10 जब हम इसका B union A लेंगे तब भी हमारे पास यही value आजेगी commutative law प्रूव हो गया with respect to union इसी तरह commutative law हम प्रूव करेंगे intersection में intersection में intersection में इन दोनों में क्या चीज कामन आ रही है बस A intersection B में क्या चीज कामन आ रही है इसमें 1, 2, 3, 4, 5 था इसमें 4, 4 दोनों में कामन आ रहे है तो intersection में क्या आ गया 4 आ गया इसी तरह B intersection A में क्या आएगा उसमें भी हमारे पास 4 आ रहे है लेगा left hand side equal to right hand side यह प्रूव हो गया इसका सब्सक्राइब फिर question number 3 question number 3 question number 3 the morgan's law the morgan's law का क्या प्रूव करने u is equal to 1, 2, 3, 4, 10 10 up to 10 दूसरा है जी यू की value आगी माने पास 1, 2, 3, up to 10 a की value होगी sorry 10 ही 20 है चलो 20 तक कर ले आगी a की value a है even number 20 तक 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 20 और भी यह और नमबर 9, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17, and 19 ठीक हो गया अब दी morgan's law proof करने दी morgan's law क्या क्या कह रहे हैं दोनों proof करने हैं या एक करने है चलो में एक कर देता हम दूसरा आप खुदी कर ले जीगा एक में हमारे पास क्या है सबसे पहले a union b a union b ले इने यह बास कास paper में आ जाता है long question कभी आया तो नहीं है वैसे लेकिन जैसे यह शुरू कर दिया है इननने second question में से long question आता है second chapter में से तो इसलिए फिर यह भी possibility होती है long question आने की क्योंकि यह important है दिए यूनियन वी हमारे पास metric में तो यह लाजमी आता आता दा a union b a union b करेंगे a और b का union करेंगे हमारे पास यह देखें a union b करेंगे तो हमारे पास one two three four five up to some one twenty तक ही आ जेगा और जब इनका complement a union b का compliment लेंगे a union b का compliment तो yu में से minus करेंगे यह सारे का सारा A-B यह 1 से ले A के 20 तक ही है यूनिवर्सल भी और A-B भी 1 से 20 तक ही है तो इनका सारे का सारा खतम हो जाएगा खाली साट रह जाएगा और A intersection A compliment intersection B compliment A compliment हो वाणे पास क्या आएगा U में से A- करेंगे U में से A माणे पास क्या माइनस होगा पीछे रह जाएगा हमारे पास 1, 3, 5, 7 अप टू सोवाण 19 जो कामन था वो खतम हो गया इसी तरह B compliment हमारे पास क्या आएगा वो बन जाएगा U माइनस B तो उसमें हमारे पास C1 नमर रह जाएगा 2, 4, 6, 8 अप टू सोवाण 20 जब इन दोनों का हम क्या करेंगे इन दोनों का हमने intersection लेना है इन दोनों का जब हम intersection लेंगे A compliment, intersection, B compliment तब हमारे पास देखें वो even number है एक, एक odd number है यह हमारे पास odd number आ रहे है यह आ रहे है even number तो इन में से दोनों में से कोई portion कामन नहीं होगा तो इसका भी आंसर क्या आएगा एंप्टी सेट खाली सेट तो यह देखें लेफ्ट हैंड साइड इक्वल टू राइट हैंड साइड इसी तरह आपने इसका सेकिंड पार्ट प्रूब करना है कि अब है कि अब है क्वेश्चन नमबर शिक्स का पार्ट व दरम्यान में कोई भी नहीं है कि अब इसमें है तो कुछ भी नहीं इस चेप्टर में यह पहले दो तीन से आगे आगे जागे पता चलेगा जहां तक सैट है ना वहां तक बच्चों वाली चीज़ें है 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 हां सैट दा कर यह सी है बच्चेवाली चीज़ें है को अब शिक्स अब जब क्या है कि वेस्ट नमबर शिक्स है वह एक एनी सेट सी एज इस इपल टू वान टू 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 ट्री फोर फाइब वेरिफाई द फॉल्मिंग ए यूनियन ए इस इकूल टू टू ए चलो ठीक हो गई है आप लोग खुद ही करें लेना यह सिंपल है ए यूनियन भी क्या ऐ करेंगे तो आपको पथाइर अंसर उसका ए इह आएगा मतलब अगर म्रों कीध्री इन्ट्रर फईर्द पास संबान करेंगे और तब यह यादनी पास एगए जब A union phi करेंगे तब A आएगा मतलब यह जनरल स्टेंडर्ड से फार्मिलाज है आपको यादने चाहिए तो यह कर लेना इसमें और कोई question है कोई tricky सा हो मतलब union यह माइनस मुनेज के लावा नहीं सर वह आगे वेंड डियाग्राम ही फिर आती है वैसे तो यह सारा एट है दो स्वाल है यह एट के आखरी जो है question number nine का दूसरा पार्ट है वह वेंड डियाग्राम है जो लो देखते है question number nine का second अधर को जो है कि वह मैं आफसा पहले हमने किए इसकी करते है लुए कि पहले कि आदा काउंट्डै आ गया थर काउंडावकान साब कर रहे है मिया फरकान साब हाँड़ी बना रहे है तो सार में टी छोटे गजन लगे हुए है अच्छा चोड़ो यह देखो भी अब देखे हैं हम टेबल आपके पास यह नेक्स चनल यह आना है टुट टेबल PQ कहते हैं जब दो एक TRUE होगी एक FALSE तो इधर क्या होगी यह हूँ उसकी possibility होगी TRUE जो एक-एक possibility होती है ममने पास TRUE TRUE FALSE FALSE TRUE FALSE TRUE FALSE इनके अंदर हमने इनकी यह यह चीज़े पढ़नी है negation है एक हमारे पास है इसका and और यह आगी negation negative के लिए मतलब अगर true है तो उसको false कर देने false है तो उसको true कर देने and इसको और बोलते हैं यह अभी समझाता हूं आपको दोनों true होंगे तब यह true होगा otherwise true नहीं होगा यह और और जिसे English में और बोलते हैं इसको and बोलते हैं और इसको और और इसको उर्दू में बोलते हैं यह दोनों में से एक भी true हुआ तो statement true हो जाएगी फिर implies आती है इंप्लाइज में भी आपको भी यह सारी condition दना आपको भी बताता हूं अच्छा भी यह देखें पी और क्यू पी और क्यू का हमारे पास जो टेबल है उसमें हमारे पास अप्लिकेशन का किस में होती है तो टेबल इसमें लॉजिक लॉजिगेट्स या आपके जो बनाते नहीं है डाइयोर्ड उगारा पैस्टर उगारा अपने पढ़े हुआ है नाइंध क्लास में आपके फिसिक्स में थे इस तरह की डायग्रम ना आती है यह उदर आती है नेक्स अच्छा अच्छा सर्थ डायोर्ड की ना इस तरह की एक्जेंपल थी इसमें अच्छा भी यह है पी और क्यू बलके पहले पी और क्यू के पहले हम बना लेते हैं इसमें से हम लिखते हैं नगेशन पी नगेशन पी क्या बनेगा ट्रू है तो फाल्स फाल्स है तो ट्रू ट्रू नगेशन क्यू negation q क्या बन जाएगा false, true false, true फिर next हमारे पास आता है इनके दरम्याद में end relation p और और का पहले देख लेते हैं p और q दोनों true हैं तो true होगा एक भी true है तो true हो जाएगा एक भी true है false true true हो जाएगा दोनों false हैं तो तब false होगा अगर दोनों में से एक भी button on है तो light on हो जाएगी p and q इसमें दोनों on होगे तो तब on होगा अगर एक भी on है तो उसका कोई फाइदा नहीं दोनों true हैं तो ये true होगा, otherwise false p implies q अब इसमें हमारे पास ये वाले relation में न एक में हमारे पास होना है उसका गलत बाकी साथ में true true आएगा अब इसकी example देखो आप लोग किसी की मतलब होती है न, चोड़ी होती है तो वो जाते है नजूमी के पास नजूमी के पास जाकर उसे करते है जी हमारे ऐसे ये चोड़ी हुई है तो हमने मतलब चोड़ पकड़ना है वो नजूमी को नजूमी उनसे पूछ लेता है आपको किस किस पे शक है वो बोलते हैं मुझे असलम और अली पे दो नाम दे देते हैं ठीक है तो अब ये देखें दो नामों में आगया हमारे पास अगर दोनों नामों में true जो condition थी ना वो true होगी तो बाकी सारी false और जब केगा असलम और अली दोनों चोड़ है अगर वो के असलम असलम या अली दोनों चोड़ है असलम या अली या आ गया इसमें जब तो उसमें दोनों में से एक भी चोड़ हुआ तो true होगा अगर दोनों ही ना होगे तो false तब होगा और ये वाली example आपने इस तरह देखनी है कि अगर ये देखें एक बच्चा है वो लेता है उसके अबू कहते है उसको कि अगर तुम पास होगे तो तुमें बाइक मिलेगी condition लगी पास होगया तो बाइक मिलेगी बादा करता है इसमें वादे वाली condition देखनी है हमने अब ये देखो true है उसने पास होगया और बाइक मिलगी तो statement क्या होगी? true होगी अब ये देखो पास होगया लेकिन उसको बाइक नहीं मिली तो ये statement क्या होगी? false होगी अब ये देखो अब पास तो होगया oh sorry fail होगया लेकिन उसने जो वादा किया था बाइक लेने का हमने बाइक को देखना है इदर बाइक लेक देने का उसके जरीए ये चीज़ nhà आती है अब वो fail तो होगया लेकिन उसके अब उन्हें फिर भी उसको बाइक ले दी, condition बाइक की थी न, तो वो भी क्या होगी, true, अब वो fail हो गया, उसको बाइक भी नहीं लेके दी, तो statement क्या होगी, true, तो यह implies वाली statement, if, if then वाली न, यह तब आती है हमारे पास, एक यह होती है, इसके बाद एक होती है, हमारे पास, if and only if, अब यह वाली जितनी भी statement है, इनी statement के जरीए हमारे पास इस तरह questions आएंगे, negation p implies q, इस पूरे का negation and p और q, इस तरह की एक statement दी होगी, left hand side, right hand side के ब्राबर हमने प्रूब करनी होगी, इसके यह p implies q में, अगर यह second last देखे है, p, false sir, q, true है, तो फिर यह p implies q, true कैसे हो गया, true कैसे हो गया, मैंने का bike देने की condition देनी है, जहां जहां उसको bike मिल गी है, जहां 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 उसको bike मिल गी, भूण नी वह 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 हो जाएगा यह यह दूख subscribe में कार्दा समय की कंडीशन देखनी है न का परका की कंडीशन देखना हैं मतलब शर्त देखनी है कि मतलब एफ खूंप ऐसे होता है कि हम ब्ल हो कि आप बाइक लिए लिपते हो कंडीशन तो बाइक की थी अब यह तो फेल हो गया और बाइक भी नहीं मिली कंडीशन हाफ़ा आप इसलिए मैंने आपको बोला था कंडीशन हमने चेक करनी है उसकी न यह देखें आप इसके क्वेस्चन किस तरह के आएंगे इस तरह के क्वेस्चन है नगेशन पी इंप्लाइज क्यों इसके नाम भी है जो हम बोले है पढ़ेंगे नेक्स ना इसमें कनवर्स है इनवर्स वो इसके बाद मैं बताता हूं कनवर्स क्या होता है क्यूंकि टाइम थोड़ा रह गया था यह टौपिक थोड़ा सब तीन टौ कांट्रा पॉस्टिव कि यह हम उसमें ना आके करें आपके पास है कि सर्य फिजीकली ना करें आके हां चलो यह मंडे को पढ़ लेंगे काज़ हम देख लेंगे काल कप्य मारेंगे सर्थ